इस टेस्ट में प्रेक्टिस करेंगे UPPCS CSET के प्रश्णों पर तो चलिए स्टार्ट करते हैं GS के तो इसमें 800 से उपर टेस्ट हो गए है UPPCS की टेस्ट सीरीज में और यह है पहला टेस्ट CSET का देखें उत्तर प्रदेश PCS प्रारंबिक परिक्षा की परिक्षा जो है वो एक ही दिन होती है दो चड़णों में होती है पहला paper GS का होता है 1500 प्रश्ण आते हैं उसमें दूसरा paper होता है CSET का CSET में आते हैं 100 प्रश्ण 100 प्रश्ण मेंसे कितने प्रश्ण 33 प्रतिश्चत जो है करने हैं ठीक है qualifying करने के लिए पकि जो merit बनेगी वो GS paper बनेगी अब इन 100 प्रशनों में देखें C set के तो कम से कम इसमें 12 से 15 प्रशन English grammar के आते हैं उसमें एक passage भी आता है 18 से 20 प्रशन Hindi grammar के आते हैं इसमें भी एक passage आता है लगभग 18 से 20 प्रशन math के आते हैं प्रशन के और 20 प्रशन आते हैं 18 से 20 reasoning के वो बचे हुए 24, 25, 26 प्रशन तक ठीक है वो रहते हैं समप्रेशन के ठीक है हिंदी और English का वेटेज देखें तो लगए 35 प्रशनों का आता है grammar का अगर इनकी वे अच्छे से प्रैक्टिस कर लोगे थोड़े से यहां लेकर थोड़े से यहां लेकर इस प्रशन को ना भी छोएंगे तब भी हम क्वालिफाइड कर जाएंगे लेकिन हलकी फलकी प्रैक्टिस से ही होगा सब कुछ तो चलिए श्टार्ट करते हैं Hindi grammar पढ़ते रहेगा प्रामर के हैं और इसमें कुछ रीजनिंग चलिए पहला प्रश्ण है हिंदी की मूल उत्पत्ति किस अपवरंस से मानी गई है इस अपवरंस से मानी गई है इस अपवरंस से विक्सित आधनिक भासाएं कौन-कौन सी है राजस्थानी पस्चमे हिंदी खड़ी बोली और ब्रजवासा नमर के तुमें से असुद्ध वर्तनी की पहचान करनी है असुद्ध वर्तनी कौन सी हैस में से वांचनी है द्वारिका भागी रथी प्रजवलेत देखें वांचनी है सुद्ध लिखा है भागी रथी दूप होगा द्वारका Question number धरी पराज़िए दीपसा मन जल उठा इस पंक्ती में वाचक सब्द बताए कौन सा है दीपसा मन जल उठा इस पंक्ती में वाचक सब्द है सा ठीक है? Option number D तो दीपसा मन जल चुका है इस पंक्ती में जो वाचक सब्द है वाले सब्दों को कहते हैं वाचक सब्द जैसे कि जियों सम सा सी तुल नाई आदी question number 4 पर आज़ेए पवन में नम्रिकित में से कौन सी संधी बताएए पवन में कौन सी संधी है यन संधी व्रधी संधी आयाधी या गुण संधी पवन में है आयाधी संधी option number B पवन में आयाधी संधी है कौन सी संधी है आयाधी संधी है और इस संधी के अनुसार यदि A A O के बाद कोई भिन्नुस्वर आये तो छोटे A का A हो जाता है और बड़े A का A हो जाता है वो का अब हो जाता है और आउ का हो जाता है आब कुछ अग्जामपल इसके जैसे नेधन अन, नयन, गेधन अक, गायक, पोधन अन, पवन, और पाउधन अक, पावक Question number 5 पर आज़िए, राज जिपाल में निमलिखित में से कौन सी संग्या है? राज जिपाल में निमलिखित में से कौन सी संग्या है? जाती वाचक संग्या है कौन सी संग्या है? जाती वाचक संग्या तो राज जिपाल सब्द में जो है वो जाती वाचक संग्या है संबंधियों, व्यवसायों, उत्पादों, कार्यों के नाम, पसुपक्षियों, वस्तुओं और प्राकृत्यक्ततों के नाम में जाती वाचक संग्या होती है कोश्य नुमबर 6 पर आजिए, बहे बहुत बड़ा लड़का है, बहे बहुत अच्छा लड़का है इस वाक्य में बहे कौन सा सर्वनाम है, कौन सा सर्वनाम है, निश्चे वाचक, संबंध वाचक, अनिश्चे वाचक या निजवाचक बहे बहुत अच्छा लड़का है, बहे जो है, वो निश्चे वाचक सर्वनाम है तो वह बहुत अच्छा लड़का है इस वाक्य में वह जो है वो निश्चे वाचक सर्वनाम है जिस सर्वनाम से किसी वस्तू का निश्चित बोध होता है उसको कहते हैं निश्चे वाचक सर्वनाम जैसे यह है वह ठीक है यह है वह question number 7 पर जाजिए oxygen toil और लिखा है arrows erosion ठीक है और यह क्या है tenuous अब इसमें next जो है पताना है कि कौन सा आएगा बताईए क्या लगता है loin on to onion या फर lustrous lustrous क्या आना चाहिए बताईए कि यहां से o x y z e n t o i l तो o का यहां o ही गया है ठीक है और तो कुछ है नहीं x गया न y गया न g गया न आगे भी यहां से i तो गया नहीं o यहां कुछ o एक को मन नहीं o को मन यहां भी o को मन क्या लग रहा है क्या होगा इसका answer देखें जो o है वो next सब्द में जो है एक number बढ़ रहा है मतलब अपनी एक position को जो है increase कर रहा है तो o यहां first पे है अगले सब्द में क्या हुआ है o दूसरे पर चला गया second पाइदान पर फिर क्या हुआ देखिए तीसरे पर आ गया है फिर क्या हुआ है चोथे पर आ गया है फिर क्या हुआ है पाँच में पर आ गया है 1,2,3,4,5 और आगे आ जाएगा छटे पर अब देखें यहां पर तो तीसरे पर है चोथे पर है चोथे पर इनको eliminate कर दीजे तो इसी में आ जाएगा ठीक है lustrous मतलब इसका answer हो जाएगा D तो इस तरह से भी प्रश्ण बनाए जा सकते हैं तो देखिए lustrous सब्द दिये गए अनुक्रब में प्रश्ण वाचक्षिन के इस्थान पर होगा क्योंकि दिये गए जो है सही रूप से इसका सही होता रहा है नमबर एट पर आज़िए 0 के बाद 2, 2 के बाद 6, 6 के बाद question mark मतलब इन में से कोई आगा फिर 20, 30, 40 क्या है पताई है यहां तीगुना हो गया सीदे यहां question mark फिर यह दोगुना तक नहीं है यहां पर यहां भी दोगुना नहीं है क्या लगता है देखे जीरो इस तरह से करते हैं इसको 2 प्लस 0 फिर 4 प्लस 2 फिर 6 प्लस 6 तो यानि दो में एक जोड़ेंगे यहां वाली स्रीज चल लगी है 2, 4, 6, 8 इस तरह से ठीक है संबाली 2, 4, 6, 8, 10, 12 तो 2, 0 प्लस 2 कितना हो गया 0 प्लस 2 हो गया 2 अब 2 में 2 के बाद 4 तो 2, 4 चार चार इस तरह से चल लगी है 4 और 2, 6 हो गया ठीक है फिर 6, 2, 4 फिर 6 आना चाहिए फिर 6 प्लस 6 ठीक है वराबर 12 हो गया तो यहां 12 आएगा ठीक है फिर 6 के बाद 8, 10, 12 इस तरह से चल लाए तो 12 और 8, 20 हो जाएगा ठीक है पर 10 चल लाए तो 20 और 10, 30 हो जाएगा तो कुछ यह सीरीज यहां प्लस होकर चल रही है प्लस 2, प्लस 4, 2, 4, 6, 8, 10, 12 यानि 0 प्लस 2 बराबर 2 2 प्लस 4 बराबर 6, 6 प्लस 6, 12 पर 8 प्लस 12, 10 10 प्लस 20, 30 और 12 प्लस 22, 54 यानि 2, 4, 6, 8, 10, 12 प्लस नमबर 9 पर आज़े जिस प्रकार दुखी से हस्मुख है तो उसी प्रकार बताईए सहिश्णू से क्या होगा दुखी से हस्मुख तो एक तरह से अपोजिट हो गया है तो बिलोम हो गया उसी प्रकार सहिश्णू से क्या होगा सहिश्णू, भायानक, उदास या प्रतिवादी प्रतिवादी हो जाएगा ठीक है उप्सन नमबर B तो जिस प्रकार दुखी का विप्रितार्थक सब्द है हस्मुख उसी प्रकार सहिश्णू यानि टोलरेंट का विप्रितार्थक सब्द हो जाएगा प्रतिवादी ठीक है प्रोटेस्टिंग दस्वा प्रश्ण है नमलेखित में से असुद वाक्य की पहचान करनी है आपको हम तो अवश्य ही जाएंगे हम दोनों में केवल यही अंतर है यह कविता अनेक भाव प्रकट करती है सब्द केवल संकेत मात्र है बताएगे हम तो अवश्य ही जाएंगे अवश्य के साथ ही यहाँ पर ब्लंडर मिश्टेक है हम तो अवश्य जाएंगे ही यहाँ पर असुद्ध ही की आवश्चक्त है यहाँ पर हम दोनों में केवल यही अंतर है हम दोनों में केवल यही अंतर है ठीक है हम दोनों में यही अंतर है केवल की आवश्चक्ता नहीं है यह कविता अनेक भाव प्रकट करती है यह सही है यहाँ अगर अनेको होता ना अ मात्र की अवश्कता नहीं है केवल के साथ गलत है तो पहले बाले में ही गलत है दूसरे बाले में केवल और तीसरे बाले में मात्र क्रम्षा अनुचेतन थी नू कोश्चन उबर 11 पराजी बढ़वानल सब्द के लिए एक उपरियुक्त वाक्चांस है बढ़वानल सब्द है क्या घर में रगले माली आग नहीं है बन में लगने वाली आग तो दावानल होती है समुद्र में लगने वाली आग और पेट की अगनी होती है जठरागनी तो समुद्र में लगने वाली आग वाक्चांस के लिए एक सब्द होगा उपरियुक्त सब्द बढ़वानल पेट की अगनी जठरागनी और बर्मे लगने वाली आग दावा न लिये तीनों याद रखना पोश्चन नमबर बारे पर आजए नमर्गत में से किसका परयवाची रक्त लोचन नहीं है यह red हो गया इसका मतलब यह उत्तर नहीं है नमर्गत में से किसका परयवाची रक्त लोचन है ठीक है रक्त लोचन किसका परयवाची यह बताईए नेवले का कभूतर या कोयल कबुतर का प्रायवाची है रक्त लोचन तो रक्त लोचन कबुतर का प्रायवाची है कबुतर के अन्य प्रायवाची देख रीजिए कौन-कौन से कल रव कपोत और कल रावत कॉशन नमर्ट 색 पर आजए ये नम्रिकत में से असुद्ध वाकि की पहचान करनी है असुद्ध यानि तीन होंगे यहां सुद्ध और एक होगा असुद्ध इसी को अपने को ठूड़ना है व्यायाम करना चाहिए ताकि हम स्वस्त रहें सास्त्री जी की मृत्तिव से हमें बड़ा खेद नहीं हुआ उनकी दुख हुआ दुख ठीक है दुख हुआ वाकि व्यायाम करना चाहिए ताकि हम स्वस्त रहें सही है और मुझसे यह कार संभव नहीं है यह भी सुद्ध है अगर यहां काम लिखाओगा तब बेसुद्ध है मेरे लिए वर्फ और आग लाओ इसमें भी कोई दिक्कत नहीं है तो सास्त्री जी की मृत्तिव से हमें बड़ा दुख हुआ ठीक है तो खेद के इस्थान पर दुख का प्रियोग होगा तब ही सही होगा उचित भी होगा वो नमबर फोटीन पर आज़िए फिर से रिजनिंग आ गई है देखें कुछ सहीलियां अपनी आयू के अनुसार एक दूसरे से बड़ी और छोटी है ठीक है कलर चेंज कर लेते है बड़ी और छोटी है और यह भी दिया है मतलब कुछ दिया भी है क्या दिया है कि टीना मीना से बड़ी है लेकिन इतनी बड़ी नहीं जितनी रिना बीना मीना से छोटी है लेकिन इतनी छोटी नहीं जितनी एना यदि इन सभी सहीलियों को इनकी आयू के अनुसार अवरोही क्रम में यानि बड़े से छोटे के क्रम में रखें तो नमने के तो मैंसे कौन मीना से ठीक बड़ी है देखे यदि इस तरह के प्रश्ण आएं चाहें वो आयू के क्रम में आएं या फिर हाइट उनकी लंबाई के क्रम में आएं साही तरीका यही है, जैसे जैसे बोल रहा है, वैसे वैसे रखते जाईए, ठीक है, और उपर ही रखना, उपर नीचे करके, तो क्या बोला, यहां से से बड़ी हो गई लेकिन इतनी बड़ी नहीं जितनी रीना ठीक है टीना इतनी बड़ी नहीं है जितनी रीना तो रीना को टीना के ऊपर लिख दीजे अब अगली लाइन क्या है बीना मीना से छोटी है अब इन तीनों से उन दोनों का कोई मतलब नहीं है ठीक है तो कि नीचे जगह नहीं है तो हम लिखेंगे यहां बीना मीना से छोटी है ठीक है बीना मीना से छोटी है तो बीना हो गया नीचे और मीना हो जाएगा उपर ठीक है बीना मीना से छोटी है यह जो मीना यहीं है ठीक है बीना मीना से छोटी है लेकिन इतनी छोटी नहीं जितनी ए यहीना बीना जो है वो मीना से चोटी है लेकिन इतनी चोटी नहीं जितनी एना तो एना सबसे चोटी होगी फ़र यदि इन सभी सहीलियों को इनकी आयू के अनुसार अब रोही करम में रखना है यानि अधिक से कम की तरफ तो निम्रे के तमेशे कौण मीना से ठीक बड़ी है कौन मीना से ठीक बढ़ी है तो देखे सबसे उपर आ गई रीना उसके नीचे टीना टीना के नीचे मीना मीना के नीचे बीना और सबसे नीचे है एना ठीक है तो सबसे छोटी यहाँ एना हो गई सबसे बढ़ी हो गई यहाँ पर और रीना पूछा क्या है निम्लिकत में से कौन मीना से ठीक उपर है तो मीना से ठीक उपर तो टीना है तो टीना ए आंसर हो जागा इसका ठीक है तो देखिए उपर युक्त सहलियों का जो अबरोहिक्रम होगा कम से अधिक के और सबसे बड़ी रीना, रीना से छोटी टीना, टीना से छोटी मीना, मीना से छोटी बीना और सबसे छोटी एना अब चाहिन को उपर से नीचे की तरब लिख लेजे पंदरा प्रशने नमर्गित में से कौन सा सब्द विसेश है? इनमें से उतकरष्ट उन्नती, उपेक्षित, उपार्जित में विसेश है उन्नती तो उन्नती विसेश सब्द है जिसका विसलेशन रूप क्या होगा? उन्नत उपारजित, उपेक्षित और उतकरष्ट जो है वो विशेशन सब्द हैं जिनके विशेश रूप क्रमसा होंगे उपारजित का विशेश होगा उपारजन उपेक्षित का विशेश उपेक्षा और उतकरष्ट का विशेश होगा उतकर्ष थीक है विशेश है ये विशेश है Question number 16 पर आज़ेए जब पानी वरस्ता है तब मेढग बोलते हैं इस वाकिय में जब पानी वरस्ता है कौन सा वाकिय है बताएए संग्या उपवाकिय क्रिया उपवाकिय विशेशन उपवाकिय क्रिया विशेशन उप वाक्य, जब पानी वरस्ता है तब मेढक बोलते हैं, जब पानी वरस्ता है तब मेढक बोलते हैं, इस वाक्य में जब पानी वरस्ता है वाक्य, क्रिया विशेशन उप वाक्य है, तो जब पानी वरस्ता है, तब मेढक बोलते हैं, इस वाक्य में जब क्रिया विशेषन का कारे करता है कुश्य नम्बर 17 पर आज़े 20 प्रशन इसमेव से आस्तीन का साप मुहावरे का अर्थ आसान सा प्रशन बहुत आसान कप्टी मित्र साथ देने बाला नहीं होगा वफदार नहीं होगा तो आस्तीन का साप मुहावरे का अर्थ है कपटी मित्र कॉश्चन नमर 18 पर आज़िए नम्रिकित सब्द में अव्याई भाव समास नहीं है देखिए 28 से 20 प्रश्ण है 5 से 6 प्रश्ण तो आएंगे उसमें एक पैसे जाएगा उसमें सी 5 प्रश्ण बन जाएगे अब एक तत्सम तत्मप भी हो सकता एक समास विग्रे हो सकता सुध असुध सब्द भी हो सकता सुध असुध वर्तनी भी हो सकती है ठीक है बिलोम सब्द हो सकते हैं विशेशन विशेश हो सकते हैं परयायवाची हो सकते हैं समिक्षा अधिकारी में तो केबल 10 टॉपिक है हिंदी के ठीक है सॉरी 6 टॉपिक है और 1 से कम से कम 10-10 प्रशन आते हैं उसमें ठीक है बगी इसमें जो है हिंदी में पूरा है कुछ भी पूछ सकते हैं 18-20 प्रशनों में तो अव्याई भाव समास यहां नहीं है ग्राहा गत में ग्राहा गत में जो है वो ततपुरुष समास है ठीक है ततपुरुष समास है भरपेट में अव्याई भाव है बखूबी अव्याई भाव है परुक्ष में अव्याई भाव है भाव तो ग्रहागत मतलब ग्रह को आगत में तत्पुरुष समास है अगी बखुवी, भरपेट और परोक्ष में जो है वो अव्याई भाव समास है चलो एक उस्चन अबर 19 पराजिए दीगई इस रंखला में गलत संख्या पद ग्याद करना अपने को 121, 441, 961, 1681 और 2602, 2602 अब देखे यहाँ तो तीगउनी हो गई पर यहाँ दुगनी लगभग यहाँ दुगनी भी नहीं है ठीक है कुछ में तो मल्टिपल बना लेकिन कुछ में रिवना है क्या यह यह क्या है क्यूब तो नहीं है किसी का 11 का होता है 121 फिर 12 का तो 144 होता है ठीक है और यहाँ लिखा है उल्टा 441 तो यहाँ अगर हम इसको उल्टा कर दें तो हम कर दिया 21 21 का square 11 का square 1212 का square क्योंकि यहां उल्टा करेंगे कोई फरक ने पड़ेगा तो यह हो जाएगा 441 फिर 31 पर आ जाईए 13 का 161 होता है उल्टा करके लिख दिया तो यह हो गया 961 फिर आ जाईए 14 पर यानि 41 पर आ जाईए 41 का होता है 1681 फिर आ जाएगा 51 51 का cube इतना तो correct हो गया यह correct यह correct यह correct 51 ही बन रही है यह इसी तरह से चला ना यह 21 31 41 घ्यारा 21 31 51 51 का square तो यहां दो लिखा तो यही गलत है ठीक है कितना होना चाहिए फिर यह 0 हो गया फिर यह हो गया 62 ठीक है तो यह हो गया 261 आना चाहिए यह बन चाहिए फिर 21 का 441 31 का 961 फिर 41 का है 1681 और 51 का है 2601 ना कि 2602 ठीक है reasoning में कुछ भी जो है तिगड़म बढ़ा सकते हैं examiner question number 20 पर आज़ेए दी गई बर्ण स्रंखला में कुछ बर्ण लुप्त हैं लुप्त बर्णों के सही क्रम को दिये गए विकल्पों से चुनना बताईए रिक्तिस्थान C, रिक्तिस्थान CA, रिक्तिस्थान AB, रिक्तिस्थान BC, फिर रिक्तिस्थान देखे इस तरह के प्रश्णों में जो है इस तरह के reasoning के प्रश्णों में होता क्या है या तो 3 का बन जाता है ठीक है या 2 का रहता है ठीक है या तो 3 का बन जाता है जैसे ये 2 का है वो कभी-कभी ऐसे होता है 3 3 से जोड़ा बन रहा है अभी यहां कितने का बन रहा है पहला बाला भरके देख लेते लिसे A, B, C, A, C तो यह बना A, B, B, C, A, A, B और फिर A, B, C, C A, B, B, C, A, A, B यह तो कुछ बन रही रहा तो सेकेंड बाला हो जाएगा यहां पर B, A, B, C, A थर्ड का पेर अगर इसमें बनाए हम तो हो जाएगा B, C, A, C, A, B A, B, C, और B, C, A तो यही हो जाएगा 20 का अंसर ठीक है तो कुछ इस तरह से होगा यह देखें B, C, A, C, A, B A, B, C, और B, C, A यानि B बाला उप्सन ठीक है B बाला उप्सन B, C, A और अगले में क्या हुआ B, C, A, Next में क्या हुआ जो अगला बाला नंबर है उससे स्टार्ट होके गाड़ी ठीक है, Next चलिए जैसे B, C, A, C, A, B से फिर Next में क्या हुआ फिर C के बाद A आ गया A, B, C उसके बाद क्या हुआ है फिर से जो है B से चलिए, B, C, A ठीक है तो B हो जागा इस कांसर है तो कभी-कभी ये ट्रिपल पे बन जाता है कभी-कभी दो-दो के योकुम बना कर भी इसको हल किया जा सकता है तो 20 प्रेशन थे ये कोच इसमें रेस्निंग के और वाग्य अधिकतर हिंदी ठीक है ज्यादे से यादे प्रक्टिस सेट जितने हो सकेंगे करेंगे C सेट के धन्यवाद प्रक्टिस करते रहे ये खुद से भी